प्राइज स्थापना दिवस समारो चेमबर ऑफ कोमर्स के सभागार में अवजित किया गया, जिसमें नेगर विदायक विजन चौधरी के द्वारत के काटकर किया, संजुक तुरूप सुधार्डन किया, समारो में मुख्य अतिछिक में बहुचया, विदायक में साफिर पास चीव, देवन रजेक ने भाग लिए, अस्थापना दिवस के उससर पर सवा को संबोधित करते हुए, रश्ट्री प्रधान बहास चीव, देवन रजेक ने जन वित्रम की समस्या को वाबीरता से उठाते हुए, विदायक के समक्ष कई बिंदूओं को रखा और अग्रह कि अग्रह को सदन के पटल रखने का काम करें ठाकि हमें पूरा हख मिल सकें, इसी करी में बोचाहा विदायक मुसाफिर पासवान ने कहा कि मैं आप सभी कि समस्याओं को सदन में रखूंगा, संबोधन के करम में नगर विदायक विजयन चौधरी ने ताकि सभी जन वित्रम विक्रेता को अपनी शक्ति का परदर्शन करना होगा और पंचयात अस्तर से लेकर विधायक तक अपनी प्रतिनी जी भेजना पड़ेगा, समारोव में मनुज कुमार बैठा, ससीना ठाकूर, समेच सैक्रू विक्रेताओं ने भावी है आज अस्तापना दिवस में जो हम लोग जो लगातार 11 बरसों में क्या काम किये, कहां तक काम होना बाकी है, क्या किन-किन मुद्दाओं पर हमको डिल्रो की समस्या को सरकार तक पहुचाना है इन तमाम चीजों को लेकर हम लोग चर्चा करते हैं और उनको बताने का काम करते हैं इसी के लेकर आज हमारे दो-दो बिधायक को भी हम लोग ने आमंतरित किया था कि इसे अस्तापना दिवस के गवाह के रूप में मानिय नगर बिधायक भी जंदर चदरी जी है मानिय वचहा बिधायक है मानिय श्री मुशाफिर पास्मान जी है इन लोग को उपस्थिती में आज हम लोगों ने पूरे देश में जो हमारी योज़ों समस्या थी इस पर सरकार को हम लोगों ने धरना और परदर्शन के माध्यम से दिल्ली में दिखाने का काम किया था उस पर बहुती समस्या का समधान सरकार अस्तर पर हुआ बहुत चीजों को नहीं हुआ है उसको लेकर लरना जैसे कमिशन के मामला में है अनकंपा के मामला में और छुट्की के मामला में इन चार-पांच मुद्दाएं जो हैं जो हमारा दस बर्सका से जो कमिशन फ्यर पराज दिलर एस्टेसन डिलरों को नहीं बढ़ाया गिया है उसकी लड़ाई देश अस्तर पर है हमारा दूसरा जो अनकंपा के रूप में जो सरकार हमको देती है 65 बरश जिसको बिहार सरकार ने घटा कर अंठावन किया था उसकी भी लड़ाई है और तमाम जो जाच के नाम पर धांदली किया जाता है इन तमाम मुद्दाओं पुले कर आज हम लो यहां पर बैठे है बैठ कर अस्तापना दिवस में अपनी चर्चाएं कर रहे है और अगर इस समस्याओं को समाधान नहीं सरकार के अस्तर पर होती है पुड़ा अल इंडिया पुड़े देश भर पर हम लो इसको आज हो रहे है लेटेस कब्रों के लिए देखते रहे है M.U.Z. News और ताजा अपड़ेट पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूदे